दोस्तों, आप स्वयं ही घर बैठे आयुष्मान कार्ड कैसे डाउनलोड करेंगे तो आज की इस वीडियो में हम जान लेते हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम इमरान, आप देख रहे हैं Digital Samadhan चैनल। इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर यदि आपने आयुष्मान कार्ड बनवाया था और आपको आयुष्मान कार्ड अभी तक प्राप्त नहीं हुआ है, इसके अलावा अगर यदि आपका पहले आयुष्मान कार्ड बना हुआ था और आपका आयुष्मान कार्ड खो गया है, गुम हो गया है, या फिर आप नया आयुष्मान कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं जो कि अभी अपडेट हो चुका है, तो आप अपने आयुष्मान कार्ड को कैसे डाउनलोड करेंगे तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी, अगर यदि आप अपने आयुष्मान कार्ड को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपने जिस डॉक्यूमेंट्स के माध्यम से भी आयुष्मान कार्ड बनवाया था वह डॉक्यूमेंट्स आपके पास में मौजूद होना चाहिए एवं आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक होना आवश्यक है, तभी आप आयुष्मान कार्ड स्वयं ही घर बैठे डाउनलोड कर पाएंगे। बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा ही मॉनिटर स्क्रीन पर और इसकी पूरी प्रक्रिया जान लेते हैं। सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है, लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। यहाँ पर आपको बेनिफिशियरी पर क्लिक करना है, इस कैप्चर कोड को फिल करना है, आपको आपका मोबाइल नंबर दर्ज करना है, वेरीफाई पर क्लिक करना है। अब मोबाइल पर आपके एक ओटीपी पहुंचाया जाएगा, ओटीपी को ओटीपी बॉक्स में दर्ज करके नीचे कैप्चर कोड फिल करना है, फिर लॉगिन पर क्लिक करना है। इसके बाद स्कीम का चयन करना है पीएमजेवाई, फिर आपको आपके स्टेट का चयन करना है जहां पर आप रहते हैं, सब स्कीम का चयन करना है जैसे कि पीएमजेवाई के माध्यम से आप सर्च करना चाहते हैं या फिर समग्र आईडी, जिस डॉक्यूमेंट्स के माध्यम से भी आपने इस आयुष्मान कार्ड को बनवाया था। आप अगर डुप्लीकेट आयुष्मान कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं तो पीएमजेवाई का चयन करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप यहाँ पीएमजेवाई का चयन करेंगे, अपने डिस्ट्रिक्ट का चयन करेंगे। अब इनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट्स का चयन कर लेंगे, पीएमजेवाई आईडी का चयन करेंगे तो आपको यहाँ आयुष्मान कार्ड नंबर आईडी में दर्ज करके कैप्चर कोड फिल करके सर्च पर क्लिक करेंगे तो आयुष्मान सामने आ जाएगा। या तो आप आधार कार्ड या फैमिली आईडी का भी यहाँ चयन कर सकते हैं। अगर यहाँ पर आपके पास में डेटा नहीं मैच हो रहा है तो आपको क्या करना है, सब स्कीम में आकर समग्र का चयन करना है अगर आपने समग्र आईडी से अपना आयुष्मान कार्ड बनवाया हुआ है। इसके बाद सर्च बाय में फैमिली का चयन करेंगे, फैमिली आईडी में आपको आपका समग्र परिवार आईडी नंबर दर्ज कर देना है। इसके बाद इस कैप्चर कोड को फिल करके सर्च पर क्लिक करना है। अब आपके सामने आपके परिवार के सभी मेंबर की डिटेल सामने आ जाएगी। अब इनमें से जिनके भी आयुष्मान कार्ड पहले जनरेट हो चुके हैं, यानी कि जिनकी केवाईसी हो चुकी है, तो उनके सामने वेरीफाइड और अप्रूव्ड का विकल्प नजर आएगा। उसके आगे आपको डाउनलोड कार्ड का आइकन नजर आएगा, इस पर आप क्लिक करके आयुष्मान कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। जिनकी केवाईसी नहीं हुई है तो यहाँ ऊपर आप देखेंगे ई केवाईसी का विकल्प नजर आ रहा है, इसका मतलब यह है कि इनका आयुष्मान कार्ड अब तक नहीं बना हुआ है। आयुष्मान कार्ड जिनका बन चुका है डाउनलोड करने के लिए डाउनलोड आइकन पर क्लिक करेंगे, आधार नंबर देख रहे हैं, वेरीफाई पर क्लिक करेंगे, इस बॉक्स को टिक करेंगे, अलाउ पर क्लिक करेंगे। अब आपके आधार से लिंक मोबाइल नंबर पर दो ओटीपी पहुंचाए गए हैं। यहाँ पर देख सकते हैं मोबाइल नंबर के लास्ट चार डिजिट शो रहे हैं। एक बेनिफिशियरी आधार ओटीपी जाएगा, दूसरा बेनिफिशियरी मोबाइल ओटीपी जाएगा। आधार वाला जो ओटीपी है आपको आधार वाले ओटीपी बॉक्स पर दर्ज करना है, जो बेनिफिशियरी ओटीपी है वो आपको बेनिफिशियरी मोबाइल ओटीपी पे दर्ज करना है। आधार वाले बॉक्स में आधार वाला ओटीपी डालें, बेनिफिशियरी वाले बॉक्स में बेनिफिशियरी वाला ही ओटीपी डालें, अन्यथा आपका ऑथेंटिकेशन यहाँ पर फेल्ड हो जाएगा। जब आप सही ओटीपी दोनों ही बॉक्स में दर्ज कर देते हैं उसके बाद आपको ऑथेंटिकेट पर क्लिक करना है। अब जिसका भी आयुष्मान कार्ड आप डाउनलोड करना चाह रहे हैं उसकी डिटेल सामने आ चुकी है। बस आपको आयुष्मान कार्ड डाउनलोड करने के लिए ऊपर इस बॉक्स को टिक करना है, नीचे आना है, आवेदक का नाम शो हो रहा है। किस माध्यम से आप ऑथेंटिकेशन करना चाहते हैं, आधार ओटीपी, फिंगरप्रिंट या आइरिस स्कैनर। हम यहाँ आधार ओटीपी का चयन करेंगे तो आधार से लिंक मोबाइल नंबर पर हम ओटीपी प्राप्त करके इसे वेरीफाई कर सकते हैं। इसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। इसके बाद इस बॉक्स को टिक करके अलाउ पर क्लिक करेंगे। जैसे कि हमने यहाँ पर आधार ओटीपी का चयन किया था तो आधार पर ठीक पहली वाले की तरह इस बार भी दो ओटीपी प्राप्त होंगे। आधार वाले ओटीपी को आपको आधार वाले बॉक्स में दर्ज करना है, बेनिफिशियरी वाले ओटीपी को आपको बेनिफिशियरी वाले बॉक्स में दर्ज करना है। अपने ही आप ओटीपी वेरीफाई हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे डाउनलोड का विकल्प नजर आ रहा है, डाउनलोड पर क्लिक करेंगे। अब आपका आयुष्मान कार्ड डाउनलोड हो चुका है। पीडीएफ फॉर्मेट में आपका आयुष्मान कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। अब आपको इसका प्रिंट आउट निकाल लेना है। तो इस प्रकार से आप घर बैठे स्वयं ही आयुष्मान कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। होप के वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इसी प्रकार की अन्य और इन्फॉर्मेशन के लिए। मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, वंदे मातरम।